नमस्कार दोस्तों, Hariyam Study में आपका स्वागत है। इस वीडियो में उदाहरण 18 का हल करेंगे। देखिए इसमें क्या कहता है, समीकरण इतना का विविकतकर ज्ञात कीजिए और फिर मूलों की प्रकृति ज्ञात कीजिए, यदि वे वास्तविक है तो उन्हें ज्ञात कीजिए। तो देखिए इसको हल करते हैं। देखिए इसकी तुलना A x square plus B x plus C बराबर शून्य, ये द्विघात समीकरण का व्यापक रूप है, इससे इसकी तुलना करना है। तो देखिए एक्स स्क्वायर का गुणांक यहाँ ए बराबर तीन, ठीक है, यानी एक्स स्क्वायर का गुणांक ए, ए का मान तीन, बी बराबर देखिए एक्स का गुणांक माइनस दो और सी बराबर एक बट्टा तीन। देखिए इसको लिख के दिखाने की आवश्यकता नहीं है, ऐसे आपको लिख के दिखा दिए, ठीक है। तो इस प्रकार ए बी सी का मान लिख लेना। अब देखिए प्रश्न में क्या बोला है, देखिए विविकतकर, देखिए विविकतकर क्या होता है ये पहले ही बता चुके हैं, बी स्क्वायर माइनस चार ए सी, ठीक है। तो देखिए बी का मान कितना, माइनस दो, इसका वर्ग करेंगे यानी स्क्वायर, और देखिए ए का मान है तीन, सी का मान एक बट्टा तीन, यहाँ से देखिए तीन तीन कट जाएगा, ठीक है, और ये दो दूनी चार, देखिए माइनस दो गुना माइनस दो क्या होगा, प्लस चार हो जाएगा, क्योंकि माइनस माइनस प्लस, ठीक है, और ये चार, देखिए चार में चार घटाएंगे शून्य, तो विविकतकर निकालनी है शून्य। इसको इंग्लिश में डिस्क्रिमिनेंट भी बोलते हैं, ठीक है, इसको डी से भी सूचित करते हैं, डी बराबर B square minus A C. तो देखिए प्रश्न में क्या बोला है, देखिए विविकतकर ज्ञात कीजिए, फिर मूलों की प्रकृति ज्ञात कीजिए। देखिए बी स्क्वायर माइनस चार ए सी शून्य के बराबर होगा तो मूलों का अस्तित्व होगा, यानी मूल वास्तविक होगा और मूल बराबर होगा। देखिए माइनस बी स्क्वायर चार ए सी ये शून्य के बराबर होगा तो मूल वास्तविक होगा और दोनों मूल समान होगा, ठीक है, यानी बराबर होगा। और बी स्क्वायर माइनस चार ए सी शून्य से बड़ा होगा तो मूल वास्तविक होगा और दोनों मूल अलग अलग होगा, ठीक है। और बी स्क्वायर माइनस चार ए सी यानी विविकतकर शून्य से छोटा होगा तो मूल मूलों देखिए मूल वास्तविक नहीं होगा, ठीक है, ये काल्पनिक होगा। तो यहाँ क्या निकला, देखिए ये शून्य के बराबर है, इसका मतलब मूल वास्तविक होगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ लिखेंगे चूंकि बी स्क्वायर माइनस चार ए सी बराबर शून्य, ठीक है, इसलिए दिए गए समीकरण के दो बराबर, ठीक है, यानी दो समान या बराबर बोल सकते हैं, दिए गए समीकरण के दो बराबर वास्तविक मूल है, वास्तविक मूल है, ठीक है। तो देखिए प्रश्न में कहा यदि वास्तविक मूल है तो उन्हें ज्ञात कीजिए। तो देखिए इन्हें ज्ञात भी करेंगे। तो देखिए द्विघाती सूत्र से इसको हल करेंगे। तो देखिए x बराबर क्या होता है, minus b plus minus root b square minus चार ए सी बट्टा टू ए। देखिए b का मान क्या है, देखिए यहाँ माइनस दो, ठीक है, तो यहाँ देखिए माइनस दो और ये सूत्र में भी माइनस है तो इसको माइनस यहाँ सूत्र में लिख दिया और ये माइनस दो बी का मान प्लस माइनस, और देखिए बी स्क्वायर माइनस चार ए सी यहाँ क्या निकाले, शून्य, ठीक है, तो यहाँ लिख देंगे शून्य दो, ए का मान है तीन, तो तीन से गुना कर दिए। अब देखिए माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस, और ये प्लस माइनस, देखिए रूट के अंदर में कोई भी संख्या है, जैसे देखिए चार है तो इसको ऐसे लिख सकते हैं दो गुना दो, तो जब जोड़ा हो जाता है एक बाहर आ जाता है तो दो बाहर आ जाएगा, ठीक है। तो उसी प्रकार देखिए शून्य को लिख सकते हैं, देखिए शून्य को लिख सकते हैं शून्य गुना शून्य, ठीक है, तो यहाँ से देखिए शून्य ही बाहर आएगा, तो देखिए ये शून्य हो गया और तीन दूनी छः। तो देखिए अर्थात x बराबर देखिए दो प्लस शून्य बटा छः या x बराबर दो माइनस शून्य बटा छः। देखिए शून्य को प्लस या माइनस करने से कोई फर्क नहीं पड़ता है, इसलिए इसका एक सूत्र ऐसे भी होता है, देखिए माइनस बी बट्टा टू ए, ठीक है, ये क्यों हुआ, देखिए ये पूरा क्या है, शून्य है, तो शून्य को जोड़ने या घटाने से कोई फर्क नहीं पड़ता, तो यहाँ से देखिए एक सूत्र आता है माइनस बी बट्टा टू ए, ठीक है। अगर देखिए बी स्क्वायर माइनस चार ए सी अगर शून्य हो जाए तो आप इस प्रकार डायरेक्ट भी हल कर सकते हैं, ठीक है, यानी माइनस बी बट्टा टू ए इस सूत्र लगा के भी आप हल कर सकते हैं, ठीक है, या ऐसे भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। तो x बराबर देखिए शून्य, दो में शून्य जोड़ेंगे तो दो ही होगा, इसको काटेंगे देखिए दो तीन छः, यानी एक दूनी तीन दूनी कट गया, तो x बराबर एक बट्टा तीन, या देखिए दो में शून्य घटाएंगे तो भी दो ही बचेगा, इसको काटें दो तीन छः, यानी एक दूनी तीन दूनी, तो x बराबर एक बट्टा तीन। तो क्या बोले यहाँ देखिए दो दिए गए समीकरण के दो बराबर वास्तविक मूल है, तो बराबर वास्तविक मूल निकले, दोनों मूल एक ही है, ठीक है, यानी दोनों बराबर है, इसलिए मूल एक बटा तीन कोमा एक बटा तीन, इसलिए मूल इतना और इतना है, ठीक है। ठीक है, वीडियो अंत करता है। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक करें, कमेंट करें और इससे पहले जितने वीडियो अगर आप देखना चाहते हो तो हमारे चैनल के प्ले लिस्ट पर जाके देख सकते हैं।